Welcome to Webline.
रुवांली कहती है कि Ji Chen, अभी जो कुछ भी हुआ मैं समझ लूँगी कि ऐसा कुछ हुआ ही नहीं था। तीन महीने जो मैंने तुम्हारे साथ बिताए वो एक सपने जैसे थे। Ji Chen ये सुनकर रुवानली को उठाता है एंड उसे बेड पर पटक देता है। रुवानली कहती है कि तुम करना क्या चाहते हो? तो Ji Chen कहता है कि तुमने अभी कहा ना कि ये सब कुछ तुम्हारे लिए एक सपने जैसा है, तो अगर मैं तुम्हारे साथ कुछ नहीं करता तो सब कुछ वेस्ट हो जाएगा। इतना कहते ही Ji Chen उसे किस करने लगता है। वो उसके कपड़े उतारने के लिए जाने वाला था, पर रुवानली रोने लगती है कि Ji Chen प्लीज़ ऐसा मत करो, तो Ji Chen रुक जाता है। रुवानली Ji Chen को धक्का मारती है एंड कहती है कि आज से मैं तुमसे काफ़ी ज़्यादा नफरत करूँगी। इतना कहते ही वो बाहर चली जाती है। Ji Chen सोचता है कि आज फिर से मैंने रुवानली को रुला दिया, आज ही नहीं कई बार मैंने उसे रुलाया है। फिर उसे रुवानली की कहीं बात याद आती है। वो सोचता है कि रुवानली जब से मेरे साथ इन्वॉल्व हुई है तब से काफ़ी फ़ैन गर्ल्स उस पर नाराज़ हो गई हैं एंड उसके बारे में गलत गलत कमेंट्स कर रही है। मुझे तो ये पता ही नहीं था कि रुवानली ने मेरी वजह से क्या क्या सेक्रीफाइसेस किए हैं। तभी ही Ji Chen को याचुन का कॉल आता है। याचुन कहती है कि तुम अभी कहाँ पर हो, रुवानली कहाँ पर है? Ji Chen कहता है कि मैं तो घर पर हूँ, क्या कुछ हुआ है? तो याचुन कहती है कि तुम दोनों जब पहली बार होटल में मिले थे तब की फ़ोटोज़ किसी ने वायरल कर दी है। ये सुनकर Ji Chen भागा हुआ रुवानली के पीछे जाता है। यहाँ पर रुवानली जब दरवाज़ा खोलती है तो सारे रिपोर्टर उस पर सवालों की बौछार कर देते हैं। कोई कहता है कि रुवानली तुम क्या Ji Chen के साथ जानबूझकर सोई थी, तो दूसरा कोई कहता है कि रुवानली क्या तुम कोई गोल्ड डिगर हो। रुवानली सभी से कहती है कि प्लीज़ आप लोग शूटिंग करना बंद कर दीजिए। तभी ही वहाँ पर Ji Chen आता है। Ji Chen सभी से कहता है कि ये मेरी वुमन है, तो तुम लोग इससे इस तरह से बात नहीं कर सकते। फिर वो रुवानली को लेकर अंदर आता है। वो कहता है कि रुवानली तुम्हें मेरी एक्टिंग कैसी लगी? मैं ना एक रोमांटिक फिल्म में काम करने के लिए जा रहा हूँ, तो कब से मैं बस प्रैक्टिस ही कर रहा था एंड मैंने तुमसे झूठ बोला कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना। एंड हाँ, तुमने क्या कहा था कि तुम्हें अपनी ज़िंदगी में वापस जाना है, तो तुम खुशी खुशी जा सकती हो। रुवांडी सोचती है कि अच्छा तो फिर से ये मेरे साथ कोई मजाक कर रहा था। एंड यहाँ पर Ji Chen वो कहता है कि अलविदा मेरी रुवानली। ये सीन यहीं पर ही कट होता है। फिर हमें तीन साल के बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर रुवानली ग्रेजुएट हो गई थी एंड अब वो किसी बड़ी कंपनी में काम कर रही थी। उसका मैनेजर उसे कहता है कि तुम्हें किसी को लेने के लिए एयरपोर्ट जाना है, तो रुवानली बाहर जाती है। बाहर उसे म्याऊं म्याऊं मिलती है। म्याऊं म्याऊं उसे कहती है कि तुम क्या अपने boyfriend से मिलने के लिए जा रही हो?
तो रुवानली कहती है कि ऐसी कोई बात नहीं है, वो तो मेरी माँ ने ब्लाइंड डेट फिक्स की थी। वैसे मुझे लड़कों में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है, मुझे बस पैसे बनाने हैं। म्याऊ म्याऊ उसे कहती है कि देखो वो लड़का बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, पैसे वाला है, तुम्हें वो पूरी ज़िंदगी खुश रखेगा। तो रुवानली कहती है कि बिल्कुल भी नहीं, मुझे बस अपनी सिंगल लाइफ को जीना है, मैं सिंगल ही ठीक हूँ। तभी ही वहाँ पर रुवानली की जूनियर आती है। जूनियर उसे कहती है कि सौबे के बारे में मैंने पता लगा लिया है, वो आज एयरपोर्ट पर आने वाला है, तो हमें उसे रोकने के लिए जाना होगा। अगर हम थोड़ी भी देर सौबे से बात कर पाएंगे तो ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात होगी। रुवानली कहती है कि फिर चलो एयरपोर्ट पर। फिर हम एयरपोर्ट का सीन देखते हैं। यहाँ पर चीचन तीन सालों के बाद अमेरिका से वापस लौटा था। रुवानली और उसकी जूनियर भी एयरपोर्ट पर आ चुकी थी। जूनियर उसे कहती है कि आप मेरा सामान पकड़िए, अभी मैं टॉयलेट जाकर आई। रुवानली जब वहाँ पर खड़ी थी तो कुछ फैन गर्ल्स आकर उसे कहती है कि लगता है कि तुम कोई नई फैन गर्ल हो। वो उसके हाथ में ज़बरदस्ती बैनर पकड़ा देती है। रुवानली को तो कुछ भी समझ में नहीं आता कि ये अभी उसके साथ हुआ क्या, पर जब वो उस बैनर को देखती है तो वो चिल्ला कर कहती है कि क्या चीचन वापस आ गया है। चीचन की एंट्री तभी ही वहाँ पर होती है। रुवानली उसे देखकर भाग रही थी, पर धक्का लगने की वजह से वो चीचन के सामने आकर ही गिरती है। रुवानली जल्दी से अपने आप को छुपा देती है। रुवानली अब ऐसे प्रिटेंड करने लगती है जैसे कि मानो चीचन की वो बहुत बड़ी फ़ैन हो। चीचन उसकी आंखों को देखकर सोचता है कि ये तो बिल्कुल रुवानली जैसी है, पर ये रुवानली नहीं हो सकती क्योंकि रुवानली तो अब मुझसे काफ़ी ज़्यादा नफरत करती होगी। रुवानली चीचन की फैन गर्ल होने का नाटक कर रही थी एंड उसे चिपक रही थी, तो बॉडीगार्ड्स रुवानली को चीचन से अलग करते हैं। रुवानली बाहर आकर कहती है कि थैंक गॉड मैं बच गई। उसकी जूनियर आकर कहती है कि आप तो बड़ी कमाल की निकली, मुझे नहीं पता था कि आप उसकी फ़ैन हो। रुवानली कहती है कि चुप रहो और मैं ना तुम्हारी सीनियर हूँ, तो मुझे ना तुम नाम से मत बुलाया करो, मुझे सीनियर कह के बुलाओ। पर वो जूनियर वो तो रुवानली रुवानली चिल्लाने लगती है। चीचन को सुनाई देता है कि अभी अभी उसने रुवानली का नाम सुना, तो वो भागी हुए उसे देखने के लिए जाने लगता है। यहाँ पर रुवानली ने अपनी जूनियर का मुंह बंद करके रखा था। वो कहती है कि तुम अभी के लिए मेरा नाम इतनी ज़ोर से मत चिल्लाओ। चीचन कहता है कि लगता है कि मैंने कुछ गलत सुन लिया, रुवानली भला मुझे देखने के लिए यहाँ पर क्यों आएगी। इतना सोचकर चीचन वहाँ से चला जाता है। जूनियर रुवानली से कहती है कि अच्छा तो ये आपका वही बैड boyfriend है जिसके बारे में आप हमेशा ही बातें किया करती थी। रुवानली कहती है कि चुप रहो वरना मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगी। तभी ही रुवानली को प्रोड्यूसर का कॉल आता है। वो उसे कहते हैं कि तुम्हारी नॉवल पर जो हम ड्रामा बनाने वाले थे ना, उसका मेल लीड हमें मिल गया है, तो तुम जल्दी ही मेल लीड को देखने के लिए आ जाओ। सो, ये वाला चैप्टर होता है यहीं पर ही ख़त्म। Don't forget to like, share and subscribe. Thank you for watching.